Hello friends, welcome to my YouTube channel DHYEYASTUDENT। और आज हम बात करेंगे 30 दिसंबर 2021 में the Hindu और indian express के महत्वपूर्ण जो एडिटोरियल न्यूज़ आते हैं, जो कि कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के थ्रू इम्पोर्टेंट रहते हैं के लिए। तो शुरू करते हैं। तो उसमें पहली हेडिंग थी आज हरिद्वार में अभद्र भाषा को नज़रअंदाज करना खतरनाक है, मतलब ये एक एडिटोरियल है। तो ये लिखा गया था कि हरिद्वार में एक दासना देवी मंदिर है, उसमें वहाँ के जो पुजारी थे उन्होंने एक, आ, हिंदू मुस्लिम के प्रति एक अभद्र टिप्पणी की थी। उन्होंने बोला था कि हिंदू, आ, भारत के हिंदुओं को मुस्लिमों से खतरा है, जो कि एक धर्मनिरपेक्ष देश में ऐसा बयान देना बहुत ही, आ, मतलब कि बुद्धिमानी की बात ही नहीं है जिस तरह की बयान देना कि अलगाववाद पैदा करना। तो उसमें हमको दो वर्ड्स मिले थे, एक सांप्रदायिकता और धार्मिकता। तो हम सांप्रदायिकता के बारे में बात करेंगे। इसको सिंपल वर्ड्स में हम क्या कहते हैं, ये बहुत ही प्रचलित शब्द है, इसको हम एक बार देखते हैं। इसको सेकुलरिज्म भी कहते हैं इंग्लिश में। तो इसका मतलब होता है एक धर्म के लोग दूसरे धर्म का, अ, भय दिखाकर लामबंद करना चाहते हैं। तो एक मतलब धर्म को उकसा के दूसरे धर्म को बताएँ कि हाँ ये ऐसा ही आपके लिए खतरा है, तो वहाँ पे सांप्रदायिकता सेकुलरिज्म मतलब कि अपने संप्रदाय को लेकर किसी को चलना। और धार्मिकता क्या है, ईश्वर की आराधना से जुड़ा शब्द है ये धार्मिकता। तो यही हम देखेंगे। और ये था और ये धार्मिकता, यहाँ पे दो शब्द बहुत अच्छे मिलते हैं। बहुसंख्यकवाद का उदय को चुनौती, तो ये, ये एक बहुसंख्यकवाद के उदय को चुनौती, यह ये भी एडिटोरियल बहुत ही अच्छा था, जो कि यूपीएससी पीसीएस के एस्से के लिए बहुत ही अच्छा था। जैसे कि किसी भी हमारा जो भारत देश है वो उसको एक धर्मनिरपेक्ष देश भी कहते हैं। तो यहाँ पे बहुसंख्यकवाद जैसे कि हिंद, जैसे हिंदू बहुसंख्यक हैं यहाँ पे, तो किसी भी देश के जो प्रधानमंत्री होता है या जो मुख्य होता है उसको किसी भी धर्म के प्रति अगर झुकाव ज़्यादा होता है तो वो एक मतलब कि धर्मनिरपेक्ष देश है, तो इसके अंदर मतलब कि वो कहीं नहीं कहीं दिखा रहा है कि हाँ हम इस धर्म के प्रति ज़्यादा झुकाव है। जैसे काशी विश्वनाथ कॉरिडोर में मोदी जी हमारे प्रधानमंत्री जी का जिस तरह से झुकाव, और अयोध्या में जो मंदिर बन रहा था तो उनको जाके वहाँ उसका करना, शिलान्यास वगैरह करना, तो ये एक एडिटोरियल था। तो इन्होंने ज़्यादा कुछ भी उसमें इनका पक्षा पक्षपात कर दिया था उतना नहीं, लेकिन हाँ ये है कि एक धर्मनिरपेक्ष देश में ऐसा कहीं ना कहीं थोड़ा नहीं माना जाता कि हाँ किसी धर्म के प्रति नहीं झुकाव करना चाहिए। और इस, इसमें, और ये एक अफस्पा क्यों मौजूद है, ये अफस्पा एक टॉपिक था। तीस दिसंबर को नागालैंड में छः महीने के लिए बढ़ा दिया गया है। पिछले हमने उसमें पढ़ा था न्यूज़पेपर में कि पिछले कुछ समय में मोन ज़िले में गोलीबारी हुई थी, इसमें चौदह लोगों की मौत हो गई थी। तो वो अभी लगा हुआ था तीस दिसंबर तक, तीस दिसंबर को वो छः मंथ के लिए फिर से बढ़ा दिया गया। तो हम थोड़ा सा अफस्पा के बारे में देखेंगे कि क्या होता है इसका मतलब। अफस्पा, अफस्पा केवल उस क्षेत्र पर लागू होता है जिस देश के सामान्य कानून आतंक फैलाने वाले विद्रोहियों द्वारा उत्पन्न असाधारण स्थिति से न निपट पाएँ। जैसे वहाँ की जो पुलिस, स्थानीय पुलिस है, अगर वो उसके कंट्रोल से बाहर चली गई हैं कुछ चीज़ें जो वो नहीं सम-, संभाल पा रहा है, तो वहाँ पे अफस्पा लागू कर दिया जाता है। और इसके बारे में हम और आगे देखेंगे।
भारत छोड़ो आंदोलन के दबा को दबाने के लिए 1942 में सबसे पहले लागू हुआ था अफस्पा। और इसमें दो तीन धाराएँ हैं, हम धाराएँ देखेंगे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। धारा तीन देखेंगे। धारा तीन के तहत केंद्र राज्यपाल की अनुशंसा पर लागू होता है। अफस्पा जो है ये राज्यपाल की अनुशंसा पर केंद्र लागू करवाता है। और धारा चार ए सेना के अधिकारियों, जूनियर कमीशन अधिकारियों और गैर कमीशन अधिकारियों, जवानों को छोड़कर सभी रहेंगे। जवानों को छोड़कर निम्नलिखित अपराधों के लिए गोली मारने का या गोली मारने का आदेश देने को शक्ति प्रदान है इनको। और धारा फोर बी देखेंगे, धारा फोर बी सेना के अधिकारी अधिक, सेना को अधिकार देता है कि अगर उसको लगे कि किसी भी बिल्डिंग में आतंकवादी या उग्रवादी या विप्लवकारी छिपे हैं तो उसको नष्ट करने, कर सकती है वहाँ की जो अगर सेना है, उनको किसी चीज़, किसी के उसमें नहीं कि इंतज़ार करना पड़े। और धारा फोर सी क्या कहता है, सेना को संदेह के आधार पर किसी को भी गिरफ्तार कर सकता है, मतलब वारंट की ज़रूरत नहीं है, किसी को भी गिरफ्तार संदेह के आधार पर गिरफ्तार गिरफ्तार कर सकता है। धारा फोर डी तलाशी भी किसी की ले सकता है, अगर उसको शक है कि इसमें कुछ ऐसी है तो वो किसी भी उसका तलाशी ले सकता है। धारा पाँच में क्या है, अफस्पा के तहत गिरफ्तार किया है तो जल्द से जल्द निकटतम पुलिस स्टेशन को सौंप देना चाहिए, ये अच्छी बात है धारा फाइव। और धारा सिक्स क्या है, सशस्त्र बलों के किसी भी सदस्य पर कोई कानूनी कार्रवाई नहीं होगी। मतलब कि वो जो ऐसा करते हैं, जो बिल्डिंग गिरा दें या किसी भी उस पर अरेस्ट कर लें, तो उनको इसके लिए जो उनके सशस्त्र बलों के जो सदस्य हैं उनको किसी भी कानूनी कार्रवाई उनके ऊपर नहीं होगी। और इसके मानवाधिकार के जो मानवाधिकार के आयोग वाले हैं इसके बहुत ही खिलाफ भी रहते हैं, इसलिए अफस्पा के कि इसमें बहुत ही इनका मतलब जो आम नागरिक हैं उनको बहुत ही बिना उनके जुर्म के भी उनको सज़ा दिया जाता है इसमें, तो इसलिए वो इसके बहुत ही खिलाफ रहते हैं। तो अफस्पा हम एक अलग से इसका वीडियो बनाएंगे और ताकि इसको विस्तार से पढ़ाया जा सके। और अगली एक हेडिंग थी रायथु बंधु किसान की सहायता के लिए तेलंगाना सरकार की डीबीटी योजना है। ये ये प्रधानमंत्री सम्मान निधि योजना की तरह ही है, लेकिन उनसे मैं यहाँ पे अपनी ओपिनियन दूंगा कि उनसे अच्छी योजना है। इसमें क्या है कि जैसे किसान सम्मान निधि योजना में क्या होता है कि हर चार महीने पे दो हज़ार रुपये देते हैं, इसमें पाँच हज़ार रुपये रबी और खरीफ फसल के पहले ही दे देते हैं। इससे क्या होता है किसानों को जो बीज वगैरह या खाद वगैरह खरीदना रहता है तो उनको इस पैसे से आ, आ, आसानी से खरीद सकते हैं। तो ये लाभ कहीं ना कहीं सम्मान निधि योजना से ज़्यादा बेहतर हमको ये दिखा। एक तेलंगाना सरकार की योजना है। और राय रायथु बंधु योजना ये ये जो एग्ज़ाम वनडे एग्ज़ाम है इसके लिए कहीं ना कहीं आ सकता है, इसलिए इसको ज़रूर देख लीजिएगा आप लोग। रायथु बंधु योजना तेलंगाना सरकार की डी एक डीबीटी योजना है। डीबीटी मतलब डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र, ये डायरेक्ट अकाउंट में पैसा आता है, पाँच हज़ार रुपये राशि आती है। तेलंगाना की सीएम का नाम के चंद्रशेखर राव है, बस इतना ही इसके लिए इंपॉर्टेंट है। और रायथु जो बंधु योजना की इसमें बहुत सी निगेटिविटी है कि जो जो जैसे कि हमारे यहाँ उसको बोलते हैं अधिया पे, जैसे जो आधे पे जो बेचते हैं ज़मीन दूसरे के, तो उनके खाते में पैसे आता है, लेकिन जो श्रमिक हैं जो तो उनके खाते में पैसे नहीं आता तो, तो पूरा अपनी खेती कभी कभी किराए पे लेके वो खेती करते हैं।
तो इसकी निगेटिविटी है वो मैं बता रहा था, लेकिन कहीं ना कहीं ये सम्मान निधि योजना से अच्छी हमको ये इनकी नीति लगी और बहुत ही अच्छा है इन्होंने कर रहे हैं ये। और ये जो इनकी, ये हर दोनों मौसम में देते हैं, ये चार चार महीने पे देते हैं। ये दोनों जैसे रबी और खरीफ जो फसल आती है तो उससे पहले पाँच हज़ार रुपये खा, उनके खाते में ट्रांसफ़र कर देते हैं। और कोई इसमें ये नियम नहीं है कि कितनी इनके जितना खेत रहेगा उतना ही पैसा उस हिसाब से उनको देंगे। और अलग एक और एक हेडिंग थी नॉर्ड स्ट्रीम पाइपलाइन में परेशानी की सबब। ये एक रूस से जर्मनी एक पाइपलाइन है जो कि गैस मतलब गैस की पाइपलाइन है जो कि गैस का आयात निर्यात इसमें से होता है। तो इसके विरोध में है, अमेरिका बहुत विरोध में है इसका, और वो सोच रहा है कि रूस, इससे रूस को बहुत अधिक फ़ायदा हो जाएगा और वो एक जाके हम कह सकते हैं कि वो कहीं ना कहीं अमेरिका से अधिक मुनाफे में आएगा, इसलिए अमेरिका इसका बहुत विरोध कर रहा है। और यह इसको बस हम इसी नज़र से देखते हैं कि जो इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है, तो यह बाल्टिक सागर के रास्ते से यह पाइपलाइन बिछी हुई है। और एक एफ सी आर ए बहुत चर्चा में है, इसको हम फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट, इसके बारे में हम बाद में थोड़ा पढ़ेंगे, लेकिन अगर आपको विस्तार से देखना है तो आप गूगल करके देख सकते हैं, क्योंकि मेरा वीडियो थोड़ा लॉन्ग हो जाएगा। और एफ सी आर ए बस इसका फुल फॉर्म बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, बाकी और इसमें एग्जाम में से कुछ पूछ भी नहीं सकते हैं। एक अटल इनोवेशन रैंक आ गई है जो कि आई आई टी और आई ए एस सीट्स पर है, और यह शिक्षा मंत्रालय द्वारा तैयार किया जाता है। तो बस इतना ही। और ये जो कि वन लाइनर है न्यूज़ है जो कि द हिंदू और indian express की, तो इससे क्या होता है, जैसे कि हम इसको अगर अपनी कॉपी में नोट कर सकते हैं, अगर हम हमें उसको बाद में विस्तार से पढ़ना हो तो हम न्यूज़पेपर उठा के उस डेट का या कहीं से भी न्यूज़पेपर नेट पर भी अवेलेबल रहता है, तो उसको हम कहीं ना कहीं से उसको विस्तार से वहाँ से पढ़ सकते हैं। तो बस इसका पर्पज़ यही है। और बाकी इसमें इंपॉर्टेंट कहीं ना कहीं रोज़ दो तीन करंट्स अफेयर मिल जाते हैं। बाकी ये सब तो एडिटोरियल एस्से के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, जो कि यूपीएससी या यूपीपीएससी के नज़रिए से बहुत अच्छे हैं। बाकी वनडे एग्ज़ाम के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, आप इसको देखिए और इसमें कमेंट बताइए कैसा वीडियो है। ठीक है, थैंक यू.